नमस्कार दोस्तों, तो इस ganeshchaturthi बना लेते हैं एक सुंदर सा वॉल art. तो हमारा वॉल art बनने वाला है बिल्कुल ही सस्ते दामों में, क्योंकि हम बना रहे हैं वेस्ट मटेरियल को यूज़ करके। तो हमने ले लिया है ये केक बेस का कार्डबोर्ड और इस कार्डबोर्ड का जो एक्स्ट्रा पार्ट है हम इसको कट करके निकाल देंगे। ये थोड़ा हार्ड था तो मैंने इसमें नाइफ़ की हेल्प ली है। अब हम इसमें लगा लेते हैं एक जैसो का कोट, ताकि इस पर कोई भी काम करना आसान हो जाए। तो हमने इसमें स्पंज की हेल्प से जैसो को लगा लिया है। अब हम इसको ड्राई करने के बाद हम इसमें बना रहे हैं गणेश जी। तो हम lippan art के लिए गणेश जी बना रहे हैं, तो हम lippan art वाली ही, अ, जो भी हमारा मेथड है वो हम यूज़ करेंगे और पेंसिल से हम एक इजी पिक्चर ड्रॉ कर लेंगे। तो अगर आपको बनाना है तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए। मैंने इसको थोड़ी देर के लिए पॉज किया हुआ था, आप इजीली ले लीजिए इसका स्क्रीनशॉट। अब हम लेंगे मोल्डेड क्ले, इसमें एक रेजिन आता है और एक हार्डनर आता है, तो दोनों को मिक्स करना पड़ता है। तो मिक्स करने के बाद अब हम इसके जो हमने गणेश जी बनाया था ना, इसके हम किनारे पे लगा देंगे अपनी ग्लू। तो ग्लू लगाने के बाद हमारे लिए इस पे मोल्डेड क्ले को लगाना आसान हो जाएगा और वो ईजिली पेस्ट भी हो जाएगी। तो हमने जो अपनी मोल्डेड क्ले ली थी ना, उससे हम एक पतली स्ट्रिप्स बना लेंगे और हम इसमें इस तरीके से कुछ लगाना स्टार्ट करेंगे इसकी लाइंस पे, जो हमने इसकी लाइंस ड्रॉ की थी। तो दोस्तों, जब हम किसी ड्राइंग को बनाते हैं क्ले की हेल्प से और मिरर की हेल्प से, तो वो कहलाती है lippan art. ठीक है, तो हम बना रहे हैं एक सुंदर सा वॉल art. आप चाहो तो आपके पास अगर ऐसा केक बेस नहीं है तो आप कोई भी कार्डबोर्ड ले सकते हैं। तो देखो, इसको बनाना बहुत ही सेटिस्फाइंग है। तो इस ganeshchaturthi इसको बनाना ना भूलें और मुझे भी कमेंट करके thank you बोलना ना भूलें। तो हमने यूज़ किया है येलो पेंट और ऑरेंज पेंट, तो क्योंकि इसके जो वाइब्रेंसी है वो बहुत अच्छी है और इसके कलर बहुत ही अच्छे पॉपअप करके आएँगे। और अब हम इसके किनारे पे लगा रहे हैं रेड एक्रेलिक पेंट, जिससे इसके कलर बहुत ही प्यारे उभर कर आ रहे हैं, आप देख रहे हैं। तो अब हम इसकी आईज़ को भी पेंट कर लेते हैं। तो मैं लेकर आई थी ये गोल्डन स्टोन्स, जिससे हम थोड़ी सी डेकोरेशन कर लेते हैं। तो मैंने इन इनको लगा दिया है। तो दोस्तों, अगर आपके पास ये क्ले के लिए टूल्स नहीं हैं तो आप नाइफ़ या कोई भी नीडल या कोई पिन यूज़ कर सकते हैं। तो हमने लिए हैं ये गोल्डन मिरर्स, और गोल्डन मिरर्स को भी हम लगा देते हैं, क्योंकि lippan art मिरर्स के बिना तो दोस्तों पूरी नहीं हो सकती, क्योंकि lippan art का डेफिनेशन ही है कि वो क्ले और मिरर की हेल्प से बनी होती है। तो देखिए, हम लगा लेते हैं थोड़ा सा मिरर, जिससे हो गया है ये सुंदर सा वॉल art रेडी। और अगर आपको ये पसंद आया है तो please like, share and subscribe my channel. Thank you so much.